जिंदगी में तरक्की और सुख की इच्छा किसकी नहीं होती, लेकिन ये ख्वाहिश उन्हीं लोगों की पूरी होती है जो दूसरों की इज्जत करते हुए आगे बढ़ते हैं, सबको साथ लेकर चलते हैं और ज़रूरत पड़ने पर दूसरों की हेल्प करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी बातें बता रहा हूँ जो कि किसी की भी लाइफ को बर्बाद कर देती है और आपको सफलता की जगह अंधेरे की ओर ले जाती है। अगर आप में भी इनमें से कोई आदत है तो बहुत जल्दी इनमें सुधार कर लेना ही आपके लिए बेटर होगा। आइए जानिए उन बुरी आदतों को जो किसी की भी ज़िंदगी बर्बाद कर देती है। सिर्फ वो ही लोग अपनी ज़िंदगी में सफल होते हैं जो अपने साथ दूसरों को लेकर चलते हैं। अगर कोई किसी का बुरा सोचकर आगे बढ़ना चाहे तो वो कभी भी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता, और अगर पहुंच भी गया बहुत जल्द उसका डिमोशन हो जाएगा। और आपने सुना भी होगा कि जो दूसरों का बुरा सोचता है उसका खुद बुरा होता है। हिस्ट्री में बहुत से मोस्ट पीपल हुए हैं जिन्होंने हमें जीने के कुछ तरीके और ढंग बताए हैं जो वास्तव में 100% सही भी और सच है और हमेशा काम आने वाले हैं। और इंसान की कुछ कमियां भी बताई है जिनसे कोई भी कभी भी अपनी ज़िंदगी में सफल नहीं बन सकता। जिनमें से कुछ के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर देना। Number 1, to praise yourself, खुद की तारीफ करना। बहुत से लोगों को खुद की तारीफ करने की आदत होती है जो हर एक बात में ओनली अपनी ही बड़ाई करते हैं। ऐसी आदतें किसी को भी घमंडी और मतलबी बना देती है। इस तरह के लोग हर किसी के सामने अपने आप को बड़ा साबित करने की कोशिश करते हैं। बुरी बात यह है कि कोई भी आपको लाइक नहीं करता, सभी आपसे नफरत करते हैं। जिस किसी की भी ऐसी आदत है वो अपनी जिंदगी बहुत जल्द बर्बाद कर देगा और एक दिन उस पर कोई यकीन भरोसा नहीं करेगा। इसलिए ऐसी आदत से जितना हो सके उतना बचा जाए, क्योंकि ये आपके लिए फायदेमंद और बेहतर होगा। Number 2, insult other person, दूसरों की बुराई करना। बहुत से लोगों की आदत होती है कि दूसरों की निंदा करने लग जाते हैं। ऐसा अक्सर तब होता है जब वो लोग किसी काम में सक्सेस नहीं हो पाते हैं तो दूसरे सक्सेस होने वाले लोगों की इंसल्ट करने लग जाते हैं। ऐसे लोग कभी भी बड़े नहीं बन सकते। दूसरों की बुराई करने वाला, दूसरों की निंदा करने वाला अपने आप को भूल जाता है। हालांकि इससे दूसरे लोगों पर कोई फर्क नहीं पड़ता। वो निंदा करने वालों की लगने की बजाय अपना काम करते रहते हैं और निंदा करने वाले इसी वजह से बहुत पीछे रह जाते हैं। Number 3, insult of God, भगवान की बुराई करना। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अपने ईश्वर का अपमान करते हैं, और जो ईश्वर का अपमान करते हैं, जो ईश्वर को नहीं मानते हैं और सिर्फ अपने आप को सब कुछ मानते हैं, ऐसे लोग का हमेशा नाश हुआ है और आगे भी होता रहेगा। जब ये दुनिया है तो इसे बनाने वाला भी कोई ना कोई ज़रूर होगा, क्योंकि अपने आप कुछ नहीं बनता। भगवान ज़रूरी है, वो हमको कंट्रोल करता है। वो जब चाहे राजा को रैंक बना सकता है। इसीलिए ईश्वर का कभी अपमान मत करना। और अगर आपको लाइफ में प्रमोशन मिले तो उसके बदले में ये मत कहे कि ये सब मैंने ही किया है। हमेशा हर तरक्की के पीछे ये लफ्ज होना चाहिए कि मैंने तो सिर्फ मेहनत की है, बाकी सब तो ऊपर वाले की मेहरबानी है। Number 4, show to charity, दान जरूर दे। जरूरी नहीं है कि दान सिर्फ अमीर लोग ही देते हैं, बस इंसान का दिल बड़ा होना चाहिए, फिर चाहे वो गरीब ही क्यों ना हो, उसे अपने से छोटे लोगों की हमेशा हेल्प करनी चाहिए। मैं आपको पर्सनली सजेशन करूंगा कि लाइफ में अगर सक्सेस होना है तो अपनी इनकम का 10% हिस्सा गरीब लोगों में दान करें। लेकिन दान उसे ही देना चाहिए जिसे ज़्यादा ज़रूरत हो, और जो ज़्यादा गरीब हो, जिसे वास्तव में दान की ज़रूरत है। I promise आपकी इनकम डबल हो जाएगी, क्योंकि ज़रूरतमंदों की हेल्प करने से हम गरीब नहीं होते, बल्कि भगवान हमें उसके बदले ज़्यादा देता है। Number 5, respect all religion. हर धर्म का सम्मान करें। मैं एक इंडियन पर्सन हूँ और हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा धार्मिक लोग रहते हैं। I am Hindu, लेकिन मेरी सोच यही है कि सभी रिलीजन सही है और सब में कुछ ना कुछ सच्चाई जरूर है, क्योंकि फ्रॉड एंड झूठ की नींव बहुत कमज़ोर होती है जो बहुत जल्द टूट जाती है। लेकिन हमारे देश में जो धर्म है सभी बहुत पुराने हैं, सब में कुछ ना कुछ सच जरूर छुपा हुआ है। इसलिए मैं आप सभी को रिकमेंड करना चाहूँगा कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई कोई भी रिलीजन हो, अपने आप के धर्म का पालन करो और दूसरे के धर्म का सम्मान करो। ना कोई मुस्लिम मंदिर में जाने से हिंदू बन जाता है और ना ही कोई हिंदू मस्जिद में जाने से मुसलमान बन जाता है। सब कुछ एक ही है। वैसे ही जैसे मैं और आप एक ही इंसान हैं, हम कैसे भी कपड़े पहने, कैसी भी अपनी लाइफ जिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। I hope कि ये 5 पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे, जरूर इसका पालन करें। जय हिंद, वंदे मातरम।